हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल पर जिसका नाम है सक्सेस डॉट कॉम। दोस्तों, करंट अफेयर्स का सीरीज हम लोग लेके आ रहे हैं और आज जो है आपके सामने 21 फरवरी 2023 का करंट अफेयर्स आपके सामने हम लेकर आए हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, अनुच्छेद 93 यानी कि अभी चर्चा में क्यों है, तो चर्चा में ये क्यों है इसके बारे में भी हम लोग जान लेते हैं। ठीक है, देखिए आपको पता है कि जो अनुच्छेद 93 है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भाई आप लोकसभा, जो लोकसभा में उपाध्यक्ष है उसको आप चयन क्यों नहीं करते हो। ठीक है, तो याद रखिएगा जो लोकसभा है, याद रखिएगा दोस्तों, लोकसभा में अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष, लोकसभा में अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष की नियुक्ति के बारे में है। ठीक है, याद रखिएगा, यानी अनुच्छेद 93 में किसका वर्णन है दोस्तों, तो लोकसभा में अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष की नियुक्ति के बारे में है। ठीक है, लोकसभा के अध्यक्ष की नियुक्ति या लोकसभा के उपाध्यक्ष की नियुक्ति लोकसभा के सदस्य अपने में से ही किसी सदस्य को चुन लेते हैं। यानी कि लोकसभा के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष को लोकसभा के सदस्य अपने सदस्यों में से ही किसी को चुन लेते हैं। ठीक है, ये चीजें हैं, इसका 93 में वर्णन है। तो लोकसभा के अध्यक्ष की तो नियुक्ति हो गई है, जैसे ओम बिरला है, लेकिन अभी उपाध्यक्ष की नियुक्ति अभी तक नहीं हुई है। इसी पर सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि भाई आप क्यों नहीं उपाध्यक्ष की नियुक्ति कर रहे हैं। तो याद रखिएगा, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है अनुच्छेद 93। तो पूछे कि अनुच्छेद 93 में क्या है, तो लोकसभा के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष की नियुक्ति के बारे में है। और लोकसभा के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष कैसे चुने जाते हैं, तो लोकसभा के सदस्य अपने सदस्यों में से ही किसी को क्या कर लेते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष के रूप में चुन लेते हैं। इसको भी आप याद रखिएगा। अभी बांदीपुर टाइगर रिजर्व भी चर्चा में है, ये कहां पर है, कर्नाटक में। प्रधानमंत्री मोदी ने, मोदी जी ने <clears throat> बांदीपुर टाइगर रिजर्व में जो जानवर हैं या हाथी हैं उनको बिजली की तारों से बचाने में वहां के स्टाफ ने, कर्मचारियों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो बांदीपुर टाइगर रिजर्व जो है चर्चा में आ गया है और सराहना भी किए हैं प्रधानमंत्री मोदी जी। ठीक है, तो कुछ याद रखिएगा दोस्त, ये जो है <clears throat> आप इसको याद रख लेना है कि ये आपका गुजरात है, ठीक है, इसके बाद यहाँ पर महाराष्ट्र है और उसके बाद यहाँ पर गोवा है और यहाँ कर्नाटक है। तो कर्नाटक में याद रख लेना दोस्त, दो जलप्रपात है, कुंचिकल जलप्रपात, कुंचिकल जलप्रपात, और जो कुंचिकल जलप्रपात है दोस्त, ये कौन सी नदी पर है? तो याद रखिएगा वराही नदी पर। कौन सा नदी? वराही नदी। और दूसरा कर्नाटक में एक जलप्रपात है जिसको कहते हैं जोग या जोग गरसोप्पा जलप्रपात, जोग या गोरसोप्पा जलप्रपात, ठीक है। ये जो है ये भी कर्नाटक में है। और याद रखिएगा ये सभी आपसे पूछे जाते हैं कि ये कौन से नदी पे है, तो शरावती नदी पर। तो याद रखिएगा कर्नाटक में दो जलप्रपात हैं, कुंचिकल जलप्रपात वराही नदी और जोग गरसोप्पा जलप्रपात कौन नदी? शरावती नदी। इस चीज को भी आप याद रखिएगा। अच्छा, कर्नाटक में, कर्नाटक में आप याद रखिएगा अन्य जो नेशनल पार्क हैं, तो एक तो हो गए बांदीपुर, दूसरा हो गए नागरहोल राष्ट्रीय पार्क, नागरहोल राष्ट्रीय पार्क, नागरहोल राष्ट्रीय पार्क ये कहाँ है? तो ये भी कर्नाटक में है। बनरघट्टा कहाँ पर है? बनरघट्टा राष्ट्रीय पार्क, बनरघट्टा राष्ट्रीय पार्क ये कहाँ पर है? तो ये भी कर्नाटक में है, ठीक है। और अंसी राष्ट्रीय पार्क, अंसी राष्ट्रीय पार्क, अंसी राष्ट्रीय पार्क ये भी कहाँ पर है? कर्नाटक में है। तो कर्नाटक में कौन कौन से राष्ट्रीय पार्क हो गए? याद रखिएगा बांदीपुर टाइगर रिजर्व, ठीक है, नागरहोल टाइगर पार्क राष्ट्रीय पार्क, बनरघट्टा राष्ट्रीय पार्क और अंसी राष्ट्रीय पार्क। इसको भी आप याद रखिएगा कि वहां पर कौन कौन से राष्ट्रीय पार्क है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और बांदीपुर टाइगर रिजर्व भी कहाँ पर है? कर्नाटक में, याद रखिएगा। दो जलप्रपात है, याद रखिएगा, कुंचिकल, वराही नदी, जोग ज-, या, जोग जरसोप्पा जो है जलप्रपात, शरावती नदी। तो कुछ फैक्ट के रूप में आप इसको याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। अच्छा, कर्नाटक में ही, कर्नाटक में ही एक statue of, statue of prosperity, statue of prosperity भी खुला है, म-, मूर्ति बना है, याद रखिएगा, बेंगलुरु में, याद रखिएगा, केम्पेगौड़ा महाराज जी के नाम पर स्टैचू ऑफ प्रोस्पेरिटी खुला है, तो इसको बना है, इसको भी आप याद रखिएगा। और इसके वास्तुकार कौन थे दोस्त? तो राम सुतार, ठीक है, याद रखिएगा। और विश्व की जो सबसे ऊंची प्रतिमा है statue of equal, statue of unity, statue of unity ये कहाँ पर है? स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ है? तो गुजरात में, गुजरात के केवड़िया में, गुजरात के केवड़िया में नर्मदा नदी पर, ठीक है। और ये किसकी प्रतिमा है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का, सरदार हमारे जो हमारे देश के प्रथम गृह मंत्री थे सरदार वल्लभ भाई, सरदार वल्लभ भाई पटेल की ये प्रतिमा है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। इसका भी वास्तुकार कौन थे दोस्त? तो इसका भी वास्तुकार थे राम सुतार, ठीक है। अच्छा, एक चीज और याद रखिएगा, स्टैचू ऑफ इक्वालिटी ये कहाँ पर खुला है? स्टैचू ऑफ इक्वालिटी, तो स्टैचू ऑफ इक्वालिटी जो है ये हैदराबाद में खुला है, बना है, हैदराबाद में बना है। और ये किसका है? तो रामानुजाचार्य, रामानुजाचार्य का है प्रतिमा, याद रखिएगा ये सब। और statue of, statue of knowledge ये कहाँ खुला है? तो याद रखिएगा स्टैचू ऑफ नॉलेज जो है ये कहाँ खुला है? तो लातूर महाराष्ट्र। ये हमारे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा है। तो याद रखिएगा स्टैचू ऑफ नॉलेज किसकी प्रतिमा लातूर महाराष्ट्र में खुला है? तो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का। तो याद रखिएगा ये सभी इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षाओं के लिए, ठीक है। आगे कहता है कि विश्व सामाजिक न्याय दिवस कब मनाए जाते हैं? 20 फरवरी। विश्व सामाजिक न्याय दिवस कब मनाए जाते हैं दोस्तों? 20 फरवरी को मनाए जाते हैं। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सामाजिक देखो समा, ये जो है आपका विश्व सामाजिक न्याय दिवस क्यों मनाया जाता है? कि न्याय दिलाने के मार्ग में कोई बाधा ना हो, इसीलिए विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाता है। यानी कि न्याय जो है सब तक सब तक पहुंचे, ये नहीं कि न्याय सिर्फ कुछ लोगों तक सीमित रहे, सब तक न्याय पहुंचे, ठीक है। और एक चीज आपको बता दे इंपॉर्टेंटली कि न्याय दिलाने का काम कौन करता है? Supreme court. तो याद रखिएगा सुप्रीम कोर्ट का गठन, सुप्रीम कोर्ट का गठन अगर पूछे कि सर्वोच्च न्यायालय का गठन, सुप्रीम कोर्ट का गठन किस आर्टिकल में है, तो याद रखिएगा 124। और सुप्रीम कोर्ट में जो कार्यकारी न्यायाधीश है, कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, मान लीजिए कि मुख्य न्यायाधीश साहब कहीं गए हुए हैं, कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति, और वह सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश उपलब्ध नहीं है, तो याद रखिएगा कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। और इसका वर्णन किस आर्टिकल में है? तो अनुच्छेद 126 में है, याद रखिएगा, ठीक है। और अनुच्छेद 127 में क्या है दोस्त? अनुच्छेद 127 में याद रखिएगा कि सुप्रीम कोर्ट में तदर्थ न्यायाधीश, तदर्थ न्यायाधीश और तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है दोस्त? तो तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति सुप्रीम कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश करते हैं, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश करते हैं। और इस, और किसके सलाह से करते हैं? तो राष्ट्रपति के सलाह से करते हैं, राष्ट्रपति के सलाह से करते हैं। और अनुच्छेद 129 क्या कहता है दोस्त? कि सुप्रीम कोर्ट एक अभिलेख न्यायालय है। सुप्रीम कोर्ट कैसा न्यायालय है? तो एक अभिलेख न्यायालय है। कहने का मतलब हुआ कि सुप्रीम कोर्ट का निर्णय के खिलाफ अगर कोई दूसरा न्यायालय निर्णय देता है तो न्यायालय का अवमानना माना जाता है। और सारे रिकॉर्ड जो है सुप्रीम कोर्ट के जो निर्णय है वह एक रिकॉर्ड के रूप में रखे जाते हैं। तो याद रखिएगा, इतना इंपॉर्टेंट है कि सुप्रीम कोर्ट का गठन किस आर्टिकल में, तो 124। कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्र राष्ट्रपति, ये किस आर्टिकल में है? 126। और अनुच्छेद 127 में क्या है? तो तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति है, याद रखिएगा। अनुच्छेद 129 में क्या है कि सुप्रीम कोर्ट एक अभिलेख न्यायालय है, इसको भी आप याद रखिएगा दोस्तों। ये सभी आपके लिए परीक्षाओं के लिए क्या हो जाते हैं, इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो जाते हैं, इसको याद रखिएगा, ठीक है। आगे कहता है, अच्छा ये जो है फरवरी महीना में कुछ इंपॉर्टेंट दिवस का भी हम लोग चलिए कुछ रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है। हम लोग बार बार रिवीजन करते रहते हैं, इसको आपके लिए फायदेमंद होगा। तो आपको पता है कि <clears throat> जो है दो फरवरी को हम लोग कौन सा दिवस मनाते हैं? दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाते हैं। दो फरवरी को कौन सा दिवस मनाते हैं? विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाते हैं। चार फरवरी को क्या मनाते हैं? विश्व कैंसर दिवस मनाते हैं। दस फरवरी को क्या मनाते हैं? विश्व दलहन दिवस मनाते हैं। ग्यारह फरवरी को क्या मनाते हैं? विश्व यूनानी दिवस मनाते हैं। तेरह फरवरी को क्या मनाते हैं? राष्ट्रीय महिला दिवस मनाते हैं। और तेरह फरवरी को ही राष्ट्रीय आ, मतलब विश्व रेडियो दिवस मनाते हैं, याद रखिएगा। और इक्कीस फरवरी को हम लोग क्या मनाते हैं? अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। ये आपको सचिवालय सहायक में भी क्वेश्चन पूछा था, याद रखिएगा, ये सभी इंपॉर्टेंट है। और 20 फरवरी को क्या मनाते हैं? विश्व सामाजिक न्याय दिवस। तो इतना आप याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र के सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र के अध्यक्ष कौन, अध्यक्षता कौन करेंगे? तो याद रखिएगा रुचिरा कंबोज। यानी संयुक्त राष्ट्र के सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्षता कौन करेंगी? तो याद रखिएगा रुचिरा कंबोज करेंगी। और दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि संयुक्त राष्ट्र संघ में, संयुक्त राष्ट्र संघ में, संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत के अस्थायी प्रतिनिधि, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के अस्थायी प्रतिनिधि कौन है? तो यही है रुचिरा कंबोज हैं, रुचिरा कंबोज हैं। तो ये भी आपके परीक्षाओं के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आधार से, आधार से संबंधित प्रश्नों के लिए UIDAI द्वारा लॉन्च AI चैटबॉट का नाम क्या है? तो आधार मित्र। UIDAI का मतलब क्या हुआ दोस्तों? Unique Identification Development Authority of India, जो आपके आधार कार्ड को रेगुलेट करता है वो कौन है? वो कौन करता है? UIDAI, ठीक है। और एक भी दरोगा में क्वेश्चन पूछा, पूछा था ESI में कि आधार कार्ड में, आधार कार्ड में कितने नंबर होते हैं? आधार कार्ड में 12 नंबर होते हैं। और पैन कार्ड में कितने नंबर होते हैं? पैन कार्ड में 10 नंबर होते हैं। इस चीज को याद रखिएगा। आधार कार्ड में कितने नंबर होते हैं? 12 नंबर। और पैन कार्ड में कितने नंबर होते हैं? 10। और आधार कार्ड की शुरुआत भारत में पहली बार कब हुई दोस्तों? तो 2010 में हुई थी। कब हुई थी?
दस में हुई थी। इस चीज को भी आप याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। और कहां से हुई थी? महाराष्ट्र से, ठीक है। आगे जो है, यानी कि आधार से संबंधित किसी प्रकार का प्रॉब्लम हो तो यूआईडीएआई ने एक चैटबॉट निकाला है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित है। उस चैटबॉट आपको इससे जवाब मिल जाएंगे आपको इस आधार मित्र पर, और ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित है। आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब होता है दोस्तों कृत्रिम बुद्धिमत्ता, यानी कि एक एक मशीन में भी मनुष्य के जैसी सोचने की क्षमता को विकसित कर देना ही क्या कहते हैं? कृत्रिम बुद्धिमत्ता कहते हैं। याद रखिएगा, एक इसको क्या कहते हैं? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ब्राजील के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो लूला डी सिल्वा बने हैं, इसको भी आप याद रखिएगा। हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा छक्का, सबसे ज्यादा सिक्स, सबसे ज्यादा सिक्स लगाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? उनका नाम है बेन स्टोक्स। और ये कहाँ के हैं दोस्त? तो ये हैं इंग्लैंड के। ये कहाँ के हैं? तो इंग्लैंड के। इसको भी आप याद रखिएगा। दोस्तों आपको पता है ना, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी का स्थापना 1909 में हुआ था। इसका मुख्यालय कहाँ है? दुबई। और आईसीसी के हेड कौन है? ग्रेग बार्कले। आईसीसी के हेड कौन है? ग्रेग बार्कले। इसको भी आप याद रखिएगा। <coughs> और इसको याद रखिएगा कि BCCI board of cricket control in India के अध्यक्ष कौन बने अभी? रोजर बिनी बने हैं। अभी कुछ दिन पहले केवीएस का एग्जाम हुआ, उसमें यह क्वेश्चन आया था कि बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? रोजर बिनी। और बीसीसीआई के अभी सचिव कौन है दोस्तों? तो जय शाह, जो आपको जो है अमित शाह जी के बेटे हैं, इसको याद रखिएगा, ठीक है। विश्व सुरक्षा कांग्रेस 2023 का सम्मेलन कहाँ हुआ? तो याद रखिएगा कहाँ हुआ? तो जयपुर में हुआ। कहां पर हुआ? जयपुर, राजस्थान में, ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा, एक दरोगा में क्वेश्चन आया था दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा, दरोगा में एक क्वेश्चन आया था कि भारतीय सरसों शोध संस्थान, भारतीय सरसों शोध संस्थान, भारतीय सरसों शोध संस्थान ये कहाँ पर है दोस्तों? तो ये है भरतपुर। ये भरतपुर कहाँ पर? राजस्थान में। याद रखिएगा, भरतपुर कहाँ पर? राजस्थान में है। इस चीज को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। और आपको याद रखिएगा कि ये जो आपको ये सब इंपॉर्टेंट परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। और एक कजरी, कजरी का फुल फॉर्म होता है central, central arid zone research institute, ठीक है। ये जो है दोस्त, ये कहां पर है? ये है जोधपुर में, ठीक है। तो इसको भी आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
और बाकी जो है सांभर झील, डिंडवाना झील, पुलिकट झील, नक्की झील, ये सभी झील कहाँ पर है? राजस्थान में। याद रखिएगा, ये सभी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ दिए जाते हैं, ठीक है। आगे जो है विश्व आयुर्वेद सम्मेलन कहाँ पर हुआ? गोवा में। विश्व आयुर्वेद सम्मेलन कहाँ हुआ? गोवा में। दोस्तों गोवा के बारे में भी कुछ फैक्ट जान लो, गोवा के बारे में भी कुछ फैक्ट जान लीजिए कि गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, गोवा। याद रख लेना, एक दरोगा में क्वेश्चन आया था दूध सागर जलप्रपात, ठीक है, दूध सागर जलप्रपात। तो दूध सागर जलप्रपात दोस्तों गोवा और कर्नाटक के बॉर्डर पर है। दूध सागर जलप्रपात कहाँ पर है? तो गोवा और कर्नाटक के बॉर्डर पर है, इसको याद रखिएगा दोस्त। और गोवा में दो नदी है, याद रखिएगा, एक मांडवी नदी, एक मांडवी नदी और एक है जुआरी नदी, ठीक है। और ये सभी नदियां किधर जाएंगी? पश्चिम में अरब सागर में अपना पानी गिराती हैं। याद रखिएगा, ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं, कौन सी नदियां जो है पश्चिम से बहते हुए पूरब से बहते हुए पश्चिम में आती है, अरब सागर में पानी गिराती है। तो हम लोग ज्योग्राफी में इसको डिटेल से पढ़ेंगे, बट याद रखिएगा कि मांडवी नदी और जुआरी नदी जो है, याद रख लेना, ये किस राज्य में है? गोवा में। और कौन सा जलप्रपात है? तो दूध सागर जलप्रपात। याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके परीक्षाओं के लिए, पूछा भी गया हुआ है, ठीक है। Doctor Cyrus Poonawalla centre of excellence का स्थापना कहाँ किया गया है? हैदराबाद। ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है दोस्तों, डॉक्टर साइरस पूनावाला कहाँ, तो याद रखिएगा, आपको पता है कि जो को, कोविड का दौर चल रहा था तो दो वैक्सीन भारत में बहुत इंपॉर्टेंट चर्चा में थे, एक कोविशील्ड, कोविशील्ड और एक था कोवैक्सीन, ठीक है। तो जो कोविशील्ड था ना, उसको बनाए थे लोग सीरम इंस्टीट्यूट, और जो सीरम इंस्टीट्यूट है ना दोस्त, जो सीरम इंस्टीट्यूट है इसी का मालिक है कौन? साइरस पूनावाला, ठीक है। और इन्हीं के नाम पर याद रखिएगा doctor Cyrus Poonawalla centre of excellence कहाँ बना है? हैदराबाद। इस चीज को भी आप याद रखिएगा। और ये सीरम इंस्टीट्यूट भी कहाँ पर है आपको? हैदराबाद में ही है, याद रखिएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं कि कोविशील्ड किसने बनाया, तो सीरम इंस्टीट्यूट ने बनाया, और सीरम इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? याद रखिएगा हैदराबाद, ठीक है। और कोवैक्सीन कौन बनाया था? भारत बायोटेक, भारत बायोटेक बनाया था, इस चीज को भी आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो कोविशील्ड किसने बनाया? सीरम इंस्टीट्यूट बनाया। और कोवैक्सीन किसने बनाया? भारत बायोटेक बनाया। इस चीज को आप याद रखिएगा। शिवाजी के जीवन पर आधारित शिव सृष्टि थीम पार्क का स्थापना कहाँ किया गया? पूना में। और किसके द्वारा? तो याद रखिएगा अमित शाह जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया, जो हमारे गृह मंत्री हैं, ठीक है। याद रखिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अच्छा, National Geographic Pictures of the years 2022 award dance of the eagle के लिए मिला। और एक्चुअली में ये जो पुरस्कार मिला, अगर पूछेगा कौन से चीज के लिए मिला, तो डांस ऑफ द ईगल का फोटोग्राफी के लिए। और किसको मिला, तो कार्तिक सुब्रम-, कार्तिक सुब्रमण्यम को मिला, कार्तिक सुब्रमण्यम को मिला। तो इसको भी आप याद रखिएगा, कार्तिक सुब्रमण्यम को, ठीक है। नाबार्ड के नए चेयरमैन कौन बने हैं दोस्तों? तो साजी केबी बने हैं। नाबार्ड के नए चेयरमैन कौन बने हैं? साजी केबी। दोस्तों एक बात याद रखिएगा कि जो नाबार्ड है, नाबार्ड है, नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होता है? नाबार्ड का ये पूछे जाते हैं, national, national bank for, national bank for agriculture, national bank for agriculture, agriculture and rural development, ठीक है दोस्त। और इसका स्थापना कब हुआ था? तो नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या हो गया? National bank for agriculture and rural development. और इसका स्थापना कब हुआ था? 12 जुलाई, 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? इसका मुख्यालय है मुंबई। और याद रखिएगा एक बात कि किस समिति के सिफारिश पर नाबार्ड का स्थापना हुआ था, तो याद रखिएगा शिवरामन समिति के सिफारिश पर, शिवरामन समिति के सिफारिश पर नाबार्ड का क्या हुआ था? स्थापना हुआ था। और याद रखिएगा ये <clears throat> ये जो है कृषि के लिए सबसे बड़ा बैंक है, कृषि के लिए ये सबसे बड़ा बैंक है, कृषि के लिए, कृषि के विकास के लिए सबसे बड़ा बैंक है, ठीक है। और याद रखिएगा एक बात और कि ये जो है ये ग्रामीण किसान, यानी ग्रामीण किसानों को, जो गांव में रहने वाले किसान हैं, उनको ये साख उपलब्ध करवाता है, क्रेडिट उपलब्ध करवाता है। जो शहरी किसान है उसके लिए नहीं, याद रखिएगा, क्योंकि इसका नाम ही है national bank for agriculture and rural development. BPSC का एओ में एग्जाम आया कि नाबार्ड निम्नलिखित को साख पहुंचाता है, ग्रामीण साख, शहरी साख। लेकिन आप क्या मारिएगा, ग्रामीण साख, यानी कि ग्रामीण में गांव, गांव के किसानों को ये पैसा उपलब्ध करा, कराने का काम करता है। तो याद रखिएगा ये आप फंसना नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से जो भी इंपॉर्टेंट जो आपका करंट अफेयर्स है, जो 21 फरवरी 2023 को हम लोग समझने का प्रयास किया है दोस्तों, अगर हमारा प्रयास सही है तो प्लीज हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और हमें भी आगे बढ़ाइए। इतना तो हक बनता है आपसे कहने का। Take care.